Hello student, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। और ये जो कोरोना के कारण आपको छुट्टियां पड़ी हैं उसका खूब सारा एंजॉय कर रहे होंगे और साथ साथ में पढ़ाई भी कर रहे होंगे, ठीक है। तो आज मैं CLASS 9 का चैप्टर 2.2 पॉलिनोमियल लेके आया हूँ, जिसका क्वेश्चन नंबर 4। अभी हम बारी बारी से इन सारे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप इन क्वेश्चन को निकाल सकते हो, इनका आंसर निकाल सकते हो। बहुत ही ईजी है, ठीक है। तो सबसे पहले ये 7 क्वेश्चन है, बारी बारी से हम सबको देखेंगे। पहले क्वेश्चन को पढ़ो, उसको समझो, फिर जब एक क्वेश्चन आपसे सॉल्व हो जाएगा तो बाकी सारे क्वेश्चन आप इजीली निकाल पाओगे। सेम वर्डिंग, सेम तरीका, सेम मेथड, सब कुछ आसान एकदम, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे लिखा है find the zero of the polynomial in each of the following cases, यानी आपको जीरो, इसका रूट या फिर सोल्यूशन फाइंड आउट करना है इस पॉलिनोमियल का, ठीक है। इसी चैप्टर का जो फर्स्ट वीडियो है एक्सरसाइज 2.1, उसमें मैंने ये सारा कुछ बताया हुआ है। कृपया करके आप उस वीडियो को भी देखें, जो फर्स्ट वीडियो है 9th class mathematics 2.1 जो चैप्टर है उसको देखिए, उसमें सारे मेथड दिखाए गए हैं, ठीक है, कि कौन से क्वेश्चन को हम किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। तो अभी देखो उसी का पार्ट है कि जीरो का मतलब है कि इस पॉलिनोमियल का सोल्यूशन क्या होगा, रूट क्या होगा या फिर जीरो क्या होगा, ठीक है। तो इसको देखो समझिए, यहाँ पे सब में देखो वेरिएबल कौन यूज हो रहा है, एक्स वेरिएबल यूज हो रहा है। इन सब इक्वेशन में हम वेरिएबल जो यूज कर रहे हैं वो है एक्स, ठीक है। और हमें फाइंड आउट करना है पॉलिनोमियल का जीरो। अब किसी भी पॉलिनोमियल का जीरो वो वैल्यू होती है जब हम उसे x, यानी ये जो वेरिएबल है x, मतलब x की जगह जब हम उस वैल्यू को पुट कर देंगे और ये सारा पॉलिनोमियल जो है जीरो बन जाएगा, उसी को हम बोलते हैं जीरो ऑफ ए पॉलिनोमियल, ठीक है। तो बारी बारी से हमने सबको कैलकुलेट करना है, सॉल्व करना है और दिखाना है कि वो कौन सी x की वैल्यू है जिसको पुट करने पर सारा का सारा पॉलिनोमियल जो है वो जीरो हो जाएगा और वही आपका आंसर है। अगर बिना सॉल्व किए मैं फर्स्ट क्वेश्चन की बात करूं तो देखो यहाँ पे लिखा है x plus 5, ठीक है। अगर x की जगह मैं -5 रख दूं तो -5 और +5 होता है 0, यानी आपका पॉलिनोमियल क्या बन रहा है, 0 बन रहा है। तो इसलिए इसका सोल्यूशन होगा -5। ये सेकंड क्वेश्चन है, इसमें पहले से माइनस लगा हुआ है तो x में हम सिंपली +5 पुट करेंगे तो वही आपका 0 होगा, ठीक है, यानी इस पॉलिनोमियल का सोल्यूशन होगा। तो आइए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। सबसे पहले आप लिखोगे px is equal to x plus 5, ये हमारे पास दिया गया है कि पॉलिनोमियल की इक्वेशन है x plus 5।
सेकंड पे हम लिखेंगे the zero of the polynomial is that value of a variable by which polynomial become zero. किसी भी पॉलिनोमियल की जीरो या किसी भी पॉलिनोमियल का सोल्यूशन वेरिएबल की वो वैल्यू होती है जिसको पुट करने पर सारा का सारा पॉलिनोमियल क्या बन जाता है, जीरो बन जाता है। तो सब में देखो x variable use किया गया है, तो x में हमें इन सारे पॉलिनोमियल में वो वैल्यू पुट करनी है जिसको भरने के बाद ये सारे के सारे पॉलिनोमियल जो वो जीरो बन जाते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम लिखेंगे px is equal to 0, ठीक है, px is equal to 0। तो अब यहाँ पे देखो px की जगह हम पुट करेंगे x plus 5 and that is equal to 0। x यहाँ से हो जाएगा -5, ठीक है, x अगर -5 हो गया तो हम यहाँ पे लिखेंगे therefore for x is equal to -5 the value of polynomial is 0, यानी x की वैल्यू जब हम -5 पुट करते हैं तो पॉलिनोमियल क्या हो जाता है, 0 हो जाता है। Hence x is equal to -5 is a zero of a given polynomial, ठीक है। एक बार फिर से देखो इसको, ये आपके पास क्वेश्चन है, फिर आपने लिखना है the zero of a polynomial is that value of a variable by which polynomial become zero, यानी आपकी पॉलिनोमियल में जो वेरिएबल है उसकी वो वैल्यू जिसको पुट करने के बाद वेरिएबल में वो वैल्यू जिसको पुट करने के बाद सारा पॉलिनोमियल जीरो हो जाता है उसको बोलते हैं हम जीरो ऑफ ए पॉलिनोमियल। तो आगे हम लिखेंगे px is equal to 0। अभी सारी क्वेश्चन को हमें जीरो से कंपेयर करना है। फिर हम लिखेंगे x plus 5 is equal to 0, then x is equal to -5। तो आगे यही हमारे से पूछा गया कि find the zero of a polynomial, तो हम लिखेंगे therefore for x is equal to -5 the value of polynomial is 0, therefore x is equal to -5 is a zero of a given polynomial। अगर हम अपने क्वेश्चन को चेक करना चाहें कि क्या हमारा आंसर सही है या नहीं, तो हम उसको इस तरह से करेंगे। हमारे पास है px is equal to x plus 5 और यहाँ पे x हमने निकाला है -5, तो यहाँ पे जब -5 पुट करेंगे तो ये 0 आ जाएगा, यानी हमारा जो आंसर है ये करेक्ट है। फिर सेकंड क्वेश्चन में सेम तरीके से हम लिखेंगे the zero of a polynomial is that value of a variable by which polynomial become zero। फिर हम लिखेंगे px is equal to 0। अब जो इक्वेशन दी गई है पॉलिनोमियल उसको हम 0 से कंपेयर करेंगे, तो हम लिखेंगे x minus 5 is equal to 0 और x हो जाएगा हमारे पास 5। फिर से हम सेम वैसे ही लिखेंगे therefore for x is equal to 5 the value of polynomial is 0 and hence x is equal to 5 is a zero of the given polynomial। ये आपका सेकंड आंसर हो गया। अब इसको हम चेक करते हैं। हमारे पास है px is equal to x minus 5। अब x की जगह हमें 5 पुट करना होगा, जैसे हम 5 पुट करेंगे तो प्लस माइनस 0 आ जाएगा, ठीक है।
Next third question बिल्कुल उसी तरह से वैसे का वैसे लिखेंगे, same equation zero of a polynomial, right. P x is equal to 0, फिर आ जाएगा हमारे पास 2x plus 5 is equal to 0, और यहाँ से 2x आ जाएगा, 2x is equal to minus 5, 5 यहाँ पे प्लस इस साइड आ जाएंगे माइनस के, और x हो जाएगा हमारे पास -5 डिवाइडिंग बाई 2। फिर आगे हम लिखेंगे therefore for x is equal to -5 by 2 the value of polynomial is 0 and hence x is equal to -5 2 is a zero of the given polynomial. अब इसको भी चेक कर लेते हैं हम सेम तरीके से। Px हमारे पास 2x plus 5, x की जगह हमें -5 बाई 2 पुट करना है। अब देखो 2 से 2 कट जाएगा, हमारे पास बचेगा यहाँ पे -5, सो हमारे पास आएगा -5 plus 5 and that is equal to 0। So ये क्वेश्चन भी हमारा करेक्ट है। फोर्थ क्वेश्चन बिल्कुल सेम तरीके से px is equal to 0, so 3x minus 2 is equal to 0 और 3x यहाँ पे प्लस के 2 आ जाएंगे और x आ जाएगा हमारे पास 2 डिवाइडिंग बाई 3। फिर से वैसे लिखेंगे हम therefore for x is equal to 2 by 3 the value of the polynomial is 0 and hence x is equal to 2 by 3 is a zero of the given polynomial. अब इसको चेक करते हैं कि ये सही है या गलत है। Px is equal 3x minus 2, x की जगह 2 बाई 3 पुट करेंगे। अब ये आपस में कट जाएंगे 3 और 3, हमारे पास बचेगा -2 और प्लस के 2, दोनों को करके क्या आ जाता है, 0 आ जाता है। ये तो बिल्कुल सिंपल x की जगह 0 पुट करना है, इसको तो कुछ भी कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। Px is equal 0, 3x is equal 0, जब 3 दूसरी तरफ जाएगा तो 0 जाएगा, so x is equal to 0। Therefore for the x is equal to 0 the value of the polynomial is 0 and hence x is equal to 0 is a zero of the given polynomial. इसकी चेक कर लेते हैं सही है या गलत है, ऐसे करने के लिए कुछ है नहीं, 0। और ये हमारा लास्ट, सॉरी नंबरिंग गलत हो गई है यहाँ पे, ये 6 क्वेश्चन है। So p x is equal to a x, फिर से वैसे ही p x is equal 0, a x is equal to 0 और a दूसरी तरफ जाके 0 हो जाएगा और x हमारे पास आ जाएगा 3, यानी दोनों ही सेम ही क्वेश्चन है, 3x और ax दोनों का आंसर 0 ही आएगा। फिर से सेम वे से हम लिखेंगे for x is equal to 0 the value of polynomial is 0 and hence x is 0 is the solution, root or the zero of a given polynomial. Let us check it, 0. And here is the last question, px is equal to cx plus d. Px को 0 से कंपेयर करेंगे तो cx plus d is equal to 0 और cx is equal to minus d और x आ जाएगा minus d dividing by c. Therefore x is equal to minus d by c, the value of a polynomial is 0.
और हेंस x कितना, यानी 0 के आगे हमारे पास minus d dividing by c। जब इसको हम कंपेयर करेंगे तो x की जगह हमें minus d dividing by c लिखना है, c से c cut जाएगा, हमारे पास आएगा minus d plus d and that is equal to 0। ठीक है, बिल्कुल सिंपल है, आपको जस्ट x की वो वैल्यू पुट करनी है यहाँ पे जिससे कि पूरा पॉलिनोमियल जो वो ज़ीरो हो जाए। अगर ज़ीरो हो जाता है मतलब आपका जो ज़ीरो है वो सही है, आपका सोल्यूशन सही है। अगर ज़ीरो नहीं होता तो वो गलत है। ठीक है, thank you for watching, keep subscribe and like if you find this video helpful. Okay, thank you very much.